नाम आप कुछ भी रख लीजिए, एक बीमारी के, कोई कोई भी नाम रख लो, सर्जरी से ठीक नहीं होता, एक जगह प्रॉब्लम है दूसरी जगह फिर आ जाएगी। बहुत इमरजेंसी है, शल्य या सर्जरी उस समय करवा सकते, मगर आप अपने शरीर को ठीक तो करेंगे कि नहीं, कि केवल मैनेजमेंट करेंगे? तो मैनेजमेंट से तो लाइफ आपकी ठीक नहीं होने वाली। सर्जरी कर दिया स्लिप डिस्क में, थोड़ा उस जगह पे आराम मिल गया, दूसरी जगह आ जाएगा। एक शोल्डर में किया, दूसरी शोल्डर में आ जाए। तो शरीर की जो शक्तियाँ हैं, जो उसको ठीक नहीं करेंगे तो आपका इलाज कैसे होगा, ये तो बताइए। भाई आप सब कुछ करो, चलो मैंने कहा कि आप सब कुछ करो, मगर इलाज तो कर लीजिए, अपने शरीर को ठीक तो कर लीजिए। तो ठीक करने का तो एक ही तरीका है ना, ठीक करना तो शरीर जिस तरीके से ठीक करता है वही तरीका है, और वो Kumbhak है। Kumbhak कोई बाहर से नहीं आया, Kumbhak आपके ही शरीर का रिकवरी मैकेनिज्म है, एपिजेनेटिक ट्रिगर है, आपके जेनेटिक्स को भी बदलता है Kumbhak, आपके कर्म दोष को भी तोड़ता है Kumbhak, नए अच्छे कर्म को भी स्थापित करता है Kumbhak। जो कर्म बनते हैं वो भी Kumbhak से बनते हैं। इस देश में तो हम कुंभ मेला भी मनाते हैं, हम कुंभ की स्थापना, कुंभ की पूजा करते हैं, और कुंभ के ही एक फॉर्म को हम शिव तत्व भी बोलते हैं। कैवल्य Kumbhak ही शिव है। तो इसके इस देश में हमने इस आयाम के तरफ में देखा तो काफी था, मगर वो सारा हम खो चुके हैं। इसको दोबारा रिवाइव करने का समय आ गया, क्योंकि इस समय पूरी ह्यूमैनिटी को, पूरी मानवता को अपने शरीर को ठीक करने की जरूरत पैदा हो गई है। कोई भी ठीक नहीं है। आप सोचेंगे भारत में ही नहीं, आप तो फिर भी थोड़ा ठीक है, विदेशों में तो और भी हालत खराब है। तो ऐसे कैसे जिएँगे? कुछ भी इतना डेवलपमेंट कर लिया, आपकी लाइफ ही खराब करके, तो कभी तो कभी तो आँखें खोलना ही पड़ेगा हमको। आप थेरेपी कर लीजिए, आप अपने रिकवर कर लीजिए अपने शरीर को, अपने शरीर को शक्ति दे दीजिए। सर्जरी कराएँ, आपकी इच्छा, जरूरी हो बहुत तो करवा लें, अगर जरूरी नहीं है तो थोड़ा समय दें, हो सकता है आपको उसकी जरूरत ही ना पड़े।